Hello everyone, Pathak's Adda पे एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो चलिए स्टार्ट करेंगे आज की क्लास। और आज की इस क्लास में हम पढ़ेंगे बीपीएससी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, जिसमें हमने हिस्ट्री स्टार्ट करा था और आज तीसरी क्लास होगी। तो जिन लोगों ने पिछले क्लासेस को नहीं देखा है ज़रूर से जाके देखिए, सो that आपके एग्जाम्स के एक भी क्वेश्चन स्किप ना हो जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास पहले प्रश्न के साथ। आज का पहला प्रश्न है, एक पुस्तक थी poverty and un British rule in India, ये किसके द्वारा लिखी गई थी? Who wrote the book poverty and un British rule in India? Option में है आर सी दत्त, दादा भाई नौरोजी, बिपिन चंद्र पाल, लाजपत राय और पांचवा ऑप्शन है नन ऑफ the above और मोर देन वन। तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर दो इसका सही जवाब है। अब इससे रिलेटेड कुछ और पॉइंट को देखेंगे यहाँ पे। पॉवर्टी और अनब्रिटिश रूल का जो लॉन्चिंग हुआ था ये आपको 1901 ईस्वी में लिखा गया था दादा भाई नौरोजी के द्वारा। और दादा भाई नौरोजी को एक दूसरे नाम से जाना जाता है इंडिया के अंदर, इनको कहा जाता है grand grand old man of India. और ये इंडिया के अनऑफिशियल एम्बेसडर हुआ करते थे इंग्लैंड में, ठीक है। और ये इंग्लैंड के अंदर पहले भारतीय थे जो कि वहाँ के हाउस ऑफ कॉमन, जिसको सांसद बोलेंगे, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बोलेंगे, उसके एक अध्यक्ष थे या वहाँ के एक एमपी थे। उनका जो टाइम पीरियड था ये अठारह सौ बिरानवे से लेकर पंचानवे के बीच में था। और वो जिस पार्टी से वहाँ के एमपी थे उस पार्टी का नाम था लिबरल पार्टी। तो ये क्लियर हो गया। दादा भाई नौरोजी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले पारसी अध्यक्ष हुआ करते थे। मतलब उन्होंने सबसे पहले जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में काम किया था वो कब किया था? तो अठारह सौ पचासी में तो कांग्रेस का स्टैब्लिशमेंट हुआ था, तो अठारह सौ छियासी में ये अध्यक्ष बने थे। और ये जो सेशन हुआ था वो कहाँ पे हुआ था? कलकत्ता के अंदर हुआ था। सबसे ज़्यादा टाइम पीरियड के लिए ही दादा भाई नेहरू जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष रहे, मैक्सिमम तीन बार, आज़ादी से पहले की बात है। और नेहरू जी भी तीन बार रहे थे। तो तीन बार में ये कब कब रहे? एक बार तो ये छियासी में बने रहे, एक बार नाइन्टी थ्री में और एक बार उन्नीस सौ छः में। तो ये क्लियर हो गया दादा भाई नेहरू जी से। अब ऑप्शंस में दिए गए पॉइंट के बारे में जानते हैं। अब अगला जो पॉइंट है यहाँ पे, फिरोज शाह मेहता एक थे, उसमें फिरोज शाह मेहता जो कि अठारह सौ नब्बे ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे और ये बम्बई म्यूनिसिपैलिटी के जनक कहे जाते हैं। इन्होंने बम्बई म्यूनिसिपैलिटी एक्ट को लॉन्च किया था और इनको लाइन ऑफ बम्बई के नाम से भी जाना जाता है। तो ये क्लियर हो गया। अब लाजपत राय के बारे में जानते हैं। लाजपत राय को पंजाब केसरी भी कहा जाता है और इनको लाइन ऑफ पंजाब के नाम से भी जाना जाता है। इन्होंने पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना करी थी। कब करी थी? अठारह सौ संतानवे ईस्वी में।
और इनके ऊपर लाठीचार्ज किया गया था। इनका एक स्लोगन हुआ करता था साइमन साइमन गो बैक। इनके ऊपर लाठीचार्ज किया गया था 1928 में उसी साइमन उस आंदोलन में, और उसमें इनकी हत्या हो गई थी। तो ये क्लियर हो गया। इन अब यहाँ पे बिपिन चंद्र पाल भी ऑप्शन में है, तो उनके बारे में देखते हैं। इनको भारत के अंदर भारतीय क्रांतिकारी सोच का जनक कहा जाता है बिपिन चंद्र पाल को। तो ये क्लियर हो गया। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। अगला क्वेश्चन है, रजनी पाम दत्त ने कहा वे साम्राज्य से लड़ते भी थे और सहयोग भी करते थे। उन्होंने किस राजनीतिक गठबंधन के बारे में यह कहा? Rajni Palme Dutt said he used to fight with the empire and also cooperated. Which political alliance did he say this about? Option है हमारे पास Bharatiya Rashtriya Congress, Communist Party of India, फिर आता है स्वराज पार्टी, फिर हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन, पांचवा ऑप्शन है नन ऑफ the above. ये हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन का एस्टेब्लिशमेंट 1928 में हुआ। ये इससे पहले क्या हुआ करता था? तो ये हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक, ये हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के नाम से जाना जाता था। और इसका जो एस्टेब्लिशमेंट किया गया था एच आर ए का, वो रामप्रसाद बिस्मिल और अशफाकुल्ला खान और सचिंद्र नाथ सान्याल और सुरेंद्र नाथ बख्शी के द्वारा किया गया था, जो कि बाद में चलकर 1928 ईस्वी में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन बनाया गया। कहाँ पे? फिरोज शाह कोटला दिल्ली के अंदर 1928 में भगत सिंह के द्वारा। तो ये क्लियर हो गया, तो ये पॉइंट तो नहीं होगा। फिर आपको आता है स्वराज पार्टी। स्वराज पार्टी का स्टैब्लिशमेंट 1923 में हुआ, तेईस में हुआ था, जब भारतीय सॉरी नेशनल कोऑपरेशन मूवमेंट को गांधी जी के द्वारा समाप्त कर दिया गया था। तो इसका एस्टैब्लिशमेंट कौन किए थे? सी आर दास और मोतीलाल नेहरू, दोनों मिलकर इसको एस्टेब्लिश किए थे। फिर नेक्स्ट ऑप्शन है हमारे पास कम्युनिस्ट पार्टी, ये भी आंसर नहीं होगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा, रजनी पाम दत्त एक जर्नलिस्ट हुआ करते थे और वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में ऐसा बात कहे कि भारतीय भारत के लोगों को कोऑपरेशन भी करता है और साथ में उधर एम्पायर के साथ भी ये खड़ा है। <clears throat> नेक्स्ट आता है, रजनी पाम दत्त ने एक मंथली मैगजीन जारी किया था, जिस मैगजीन का नाम हुआ करता था लेबर मंथली, जो कि उन्नीस सौ, उन्नीस सौ इक्कीस में लॉन्च किया गया था। अब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से रिलेटेड कुछ पॉइंट को देखेंगे। इसका एस्टेब्लिशमेंट कहाँ पे हुआ था? बम्बई के अंदर हुआ था। कब हुआ था? 1885 में हुआ था। ए ओ ह्यूम के द्वारा हुआ था। उस वक्त के वाइसराय कौन हुआ करते थे? डफरिन हुआ करते थे। और ये किस एक संस्कृत विद्यालय था, तेजपाल गोकुलदास संस्कृत विद्यालय, वहाँ पे ये ऑर्गेनाइजेशन हुआ था। और पहले जो अध्यक्ष थे वो कौन थे? व्योमेश चंद्र बनर्जी। तो ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, which one of the following was not a nationalist newspaper. Option है हमारे पास, हिंदी वाले के लिए देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक राष्ट्रवादी समाचार पत्र नहीं है? तो क्वेश्चन देखेंगे, रुक जाइए दो मिनट, एक क्वेश्चन स्किप हो गया।
चलिए वो पेज नहीं मिल रहा है, चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं। तो इसके ऑप्शन हैं हमारे पास द हिंदू, फिर आता है बंगाली, फिर मराठा, फिर टाइम्स ऑफ इंडिया और पांचवा ऑप्शन है नन ऑफ the above और मोर देन वन। तो इसमें जो नेशनलिस्ट न्यूज़पेपर नहीं था वो है आपको द टाइम्स ऑफ इंडिया। इसका राइट आंसर होगा चौथा। और ये टाइम्स ऑफ इंडिया का एस्टैब्लिशमेंट हुआ था आपको अठारह सौ अड़तीस ईस्वी में जयदीप जयदीप बोस के द्वारा और ये बम्बई के अंदर इसका स्टैब्लिशमेंट हुआ था। फिर नेक्स्ट ऑप्शन को हम यहाँ पे देखेंगे, द हिंदू है और द हिंदू का स्टैब्लिशमेंट हुआ था आपको 1878 में। ये वीकली न्यूज़पेपर के रूप में जारी किया गया था। किसके द्वारा? इसके जो फाउंडर हुआ करते थे जी सुब्रमण्यम जी सुब्रमण्यम अय्यर और इसका जो हेडक्वार्टर है वो चेन्नई के अंदर में है। और इसको जब डेली न्यूज़पेपर कब बनाया गया था तो अट्ठारह सौ नवासी ईस्वी में इसको डेली न्यूज़पेपर बनाया गया था। फिर अगले ऑप्शन में आते हैं हम। अगला ऑप्शन है हमारे पास बंगाली न्यूज़पेपर जिसका स्टैब्लिशमेंट आपको अठारह सौ बासठ ईस्वी में हुआ था और ये किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो एक थे गिरीश चंद्र गिरीश चंद्र घोष और इसका एस्टैब्लिशमेंट कहाँ पे इसका हेडक्वार्टर था? ये कोलकाता के अंदर था। फिर आपको अगला न्यूज़पेपर आता है मराठी न्यूज़पेपर जो कि बाल गंगाधर तिलक के द्वारा तिलक के द्वारा इसको स्टार्ट किया गया था। इन्होंने एक और न्यूज़पेपर स्टार्ट किया था जिसका नाम था केसरी। केसरी जो कि मराठी लैंग्वेज में था, वहीं पे ये जो मराठा है वो इंग्लिश लैंग्वेज का न्यूज़पेपर था। दोनों बाल गंगाधर तिलक ने इसको स्टार्ट किया था। चलिए अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला क्वेश्चन आता है for Prarthana Samaj, Young India, Lokhitwadi, Satyashodhak Samaj, Rahnumai Majdesan Sabha, identify the correct combination from the following option. अब हिंदी वाले के लिए देखते हैं। हिंदी में है प्रार्थना समाज, यंग इंडिया, लोकहितवादी, सत्यशोधक समाज, रहनुमाई मजदेयसन सभा के लिए निम्नलिखित में से आ, सही संयोजन कौन सा है? ऑप्शन देखेंगे। सबसे पहला हमारे पास है प्रार्थना समाज। प्रार्थना समाज को हम यहाँ पे देखेंगे ये किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो प्रार्थना समाज आपको आत्माराम पांडुरंग के द्वारा शुरू किया गया था। तो किस किस ऑप्शन में आत्माराम पांडुरंग है? तो ये गोपाल हरि देशमुख पहला ऑप्शन गलत हो गया। फिर आपको दूसरा में है, तीसरा में है, चौथे में नहीं है, तो चौथा भी गलत हो गया। अब हमारे पास दो ऑप्शन है तो हम दूसरा दूसरा और तीसरा कंसिडर करके चलेंगे अगले क्वेश्चन, अगले ऑप्शन पे। अब यंग इंडिया किसके द्वारा एस्टेब्लिश किया गया था? तो ये मोहनदास करमचंद गांधी के द्वारा शुरू किया गया था और यहाँ पे ज्योतिबा फुले है, तो ये भी ऑप्शन गलत हो गया। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो। अब देखेंगे प्रार्थना समाज को स्टार्ट कब किया गया था? तो ये आपको 1871 में आत्माराम ने इनको स्टार्ट करा था। फिर यंग इंडिया एक वीकली जर्नल हुआ करता था 1919 में, जब खिलाफत मूवमेंट इंडिया के अंदर हो रहा था, उस वक्त में गांधी जी ने अपने आइडियोलॉजी, किस प्रकार के आइडियोलॉजी, एक तो उनका था सत्याग्रह और दूसरा जो था नॉन वायलेंस, जिसको अहिंसा कहते हैं हिंदी में, उसके बारे में इसमें लिखना स्टार्ट करे थे। फिर आपको आता है लोकहितवादी। लोकहितवादी गोपाल हरि देशमुख का उपनाम हुआ करता था, तो ये हो गए। फिर अगला जो है रहनुमाई सॉरी सत्य शोधक समाज। सत्य शोधक समाज का एस्टैब्लिशमेंट ज्योतिबा फूले के द्वारा किया गया था। कब किया गया था? 1873 में। इन्होंने विमेन एजुकेशन पे बहुत फोकस किया, उनके उत्थान के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य भी करे थे। फिर आपको आता है रहनुमाई मजदेशन सभा, और ये स्टार्ट किया गया था नरोजी फुर्दिनीज के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है इस क्वेश्चन का वो सही है। और ये कब स्टार्ट हुआ था रहनुमाई सभा? तो ये आपको अठारह सौ इक्यावन में ये ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट हुआ था। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, Jallianwala Bagh massacre took place in connection with which Gandhian Satyagraha? Jallianwala Bagh नरसंहार किस गांधीवादी सत्याग्रह के संबंध में हुआ था? तो सबसे जो पहला ऑप्शन है स्वदेशी मूवमेंट। स्वदेशी मूवमेंट कब स्टार्ट हुआ था? स्वदेशी मूवमेंट आपको 1905 में हुआ था, 1905 में। और उसी वक्त में एक रक्षाबंधन त्यौहार मनाया गया था, किसके द्वारा? रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा, स्वदेशी मूवमेंट में। ठीक है, नेक्स्ट आता है आपको बारदोली सत्याग्रह को देखते हैं, और इसका एस्टैब्लिशमेंट आपको ये जो सत्याग्रह हुआ था 1928 में हुआ था, और इसके जो लीडर थे कौन थे? वल्लभ भाई पटेल। और इसी सत्याग्रह में वहाँ की जो वुमेन थी, सरदार वल्लभ, सरदार की उपाधि इनको दी थी। उसी वक्त से इनका ना, इनके नाम के पीछे में एक प्रीफिक्स ऐड हो गया जिसको हम कहेंगे सरदार, सरदार वल्लभ भाई पटेल। फिर आता है आपको व्यक्तित्व सत्याग्रह, और ये जो व्यक्तित्व सत्याग्रह था ये कब आया था? ये आपको आया था 1939 के आसपास में। और इसके जो पहले सत्याग्रही हुआ करते थे विनोबा भावे हुआ करते थे, जिनको भूदान आंदोलन जिन्होंने स्टार्ट करा था, कहाँ से? पोचमपल्ली एक तेलंगाना के अंदर जगह है, वहीं से ये भूदान आंदोलन स्टार्ट हुआ था। इनको रमन मैग्सेसे अवार्ड भी दिया गया और भारत रत्न अवार्ड से भी नवाजा गया। तो इसका जो राइट आंसर होगा, रॉलेट एक्ट के विरोध में ही जलियांवाला बाग नरसंहार हुआ, उसी का विरोध चल रहा था। अमृतसर के अंदर में एक सॉरी गोल्डन टेम्पल है, उसके नज़दीक में एक बाग था जिनका, जिसका नाम जलियांवाला बाग था, और उसी में लोग आंदोलन कर रहे थे। जनरल ओडायर ने ऑर्डर दिया और उन लोगों पे गोली चला दी गई। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो सही जवाब है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। बाल गंगाधर तिलक लोकमान्य तिलक के नाम से जाने जाने लगे जब, ऑप्शन इंग्लिश वाले के लिए देखेंगे। Bal Gangadhar Tilak came to be known as Lokmanya Tilak when, options हैं वे एक लोकप्रिय शिक्षक बने, फिर आता उन्होंने एक लोकप्रिय अखबार शुरू किया, फिर आता है सरकार ने उन्हें रैंड मर्डर केस में अभियुक्त बनाया, फिर चौथा ऑप्शन है उन्होंने शिवाजी और गणपति उत्सव शुरू किया। तो ये शुरू किया था उन्होंने, बट इस रीजन से वो लोकमान्य नहीं बनाए गए। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री सही जवाब है। उन्होंने दो न्यूज़पेपर लिखा था, एक का नाम था मराठा और दूसरे का नाम था केसरी। और इस केसरी न्यूज़पेपर के माध्यम से, जो कि मराठी लैंग्वेज में हुआ करता था, इस न्यूज़पेपर के माध्यम से उन्होंने रेंट के खिलाफ, रेंट कौन हुआ करते थे तो पुणे के असिस्टेंट कलेक्टर हुआ करते थे, और जो कि उन अठारह सौ सत्तानवे में पुणे के अंदर प्लेग आया था, जिनमें उसके बावजूद भी लोगों पर वो अत्याचार किया करते थे।
इसी रीजन से ये तिलक ने केसरी के माध्यम से वहाँ के लोकल लोगों को उकसाया, जिससे उग्र होकर भीड़ों ने उनकी हत्या कर दी थी। किसकी? रैंड की। और इसीलिए उनको अभियुक्त बनाया गया था। तब से ये लोकमान्य की उपाधि इनको दिया गया था लोगों के द्वारा। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड सही जवाब है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला क्वेश्चन है उन्नीस सौ उनतीस के कांग्रेस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का पताका किसने उठाया? Who raised the flag of Purna Swaraj in the Congress session of 1929? Option है हमारे पास मौलाना मोहम्मद अली, फिर आता है डॉक्टर सॉरी पंडित जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल, सुभाष चंद्र बोस। तो इसका जो राइट आंसर होगा पंडित जवाहरलाल नेहरू ही ये उस भारतीय राष्ट्रीय सेशन कांग्रेस के अध्यक्ष थे, जो कि लाहौर में उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था, रावी नदी के किनारे। और इसी सेशन में यह डिसाइड किया गया था कि 26 जनवरी 1930 को इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट किया जाएगा और वो दिन रविवार का था, इसलिए ये डिसाइड किए थे कि 26 जनवरी को ही इंडिपेंडेंस डे मनाएंगे। और उसी में पूर्ण स्वराज की घोषणा की गई थी पंडित नेहरू के द्वारा। फिर अगले ऑप्शन को देखेंगे, वल्लभ भाई पटेल, जो कि 1931 में 1931 में कराची के अंदर एक सेशन हुआ था जिसके अध्यक्ष थे। फिर आता है आपको अगला ऑप्शन सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस 1938 में कांग्रेस सेशन जो कि हरिपुरा में हुआ था उसके अध्यक्ष थे। फिर उन्नीस सौ उनतालीस में एक सेशन हुआ था त्रिपुरी, और त्रिपुरी में भी इन, आ, इनकी जीत हुई थी, बट गांधी जी से मनमुटाव के कारण इन्होंने बाद में चलकर आ, उस सेशन से अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया। तो ये क्लियर हो गया। इस इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो सही जवाब है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। सरकार के विरोध में असेंबली में बम फेंकने के समय भगत सिंह की उम्र क्या थी? What was the age of Bhagat Singh when he threw a bomb in the assembly against the government? Option से हमारे पास 21 साल, फिर आता है 21 साल से थोड़ा ज़्यादा, फिर आता है आपके पास 25 साल, फिर पच्चीस साल से थोड़ा ज़्यादा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो तेईस साल के हुआ करते थे, तेईस साल के हुआ करते थे। और तो इसका जो राइट आंसर होगा 21 साल से ज़्यादा वाला ऑप्शन नंबर दो सही जवाब है। अब भगत सिंह से रिलेटेड कुछ पॉइंट को यहाँ पे हम देखेंगे। सबसे पहले भगत सिंह 1924 में एक ऑर्गेनाइजेशन था जिसका नाम था हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन, उसको ज्वाइन किया था कहाँ पे? कानपुर में जाकर, जो कि किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था? सचिंद्र नाथ सान्याल के द्वारा। फिर आता है इन्होंने एक नौजवान भारत सभा नाम का ऑर्गेनाइजेशन था जिसको स्टैब्लिश किया था कब? 1925 ईस्वी में नौजवान भारत सभा। फिर H S R A, H S R A जो कि हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन का अपडेटेड वर्जन था, जिसको स्टार्ट इसको फिर से स्टैब्लिश किया गया था 1928 में दिल्ली के फिरोज शाह कोटला के पास। फिर इनको इनके ऊपर लाहौर कंस्पायरेसी केस चलाया गया and central assembly bombing case से भी ये जुड़े हुए थे, जो कि उन्नीस सौ में हुआ था और इनको अरेस्ट कर लिया गया था और इनके ऊपर साउंडर्स की हत्या का आरोप लगाया गया था। और इनके साथ साथ दो और थे, कौन थे? एक राजगुरु हुआ करते थे और एक सुखदेव हुआ करते थे। इन तीनों को कब फांसी दी गई? तेईस मार्च, तेईस मार्च 1931 को इन तीनों को लाहौर के अंदर फांसी दे दिया गया था और बाद में उनको काट के सतलज नदी के नदी में बहा दिया गया। और आज के दिन में जो भगत सिंह की समाधि स्थल है वो कहाँ पे है? वो फिरोजपुर के अंदर एक स्थान है जिसको स्थान का नाम थोड़ा ध्यान से, हाँ, हुसैन वाला, और वहीं पे ये स्थान अवस्थित है, वहाँ पे इनकी समाधि स्थल भी बनी हुई है। तो और तेईस मार्च को, तेईस मार्च को शहीद दिवस सेलिब्रेट किया जाता है भारत के अंदर, जिसका दूसरा नाम सर्वोदय दिवस भी है। तो ये क्लियर हो गया। अगले क्वेश्चन को देखेंगे, किस स्थान पर आदिवासियों ने अंग्रेजों के खिलाफ विरोध किया था? At which place did the tribals protest against the British? अब ऑप्शन है हमारे पास बिहार, पंजाब, सिंध, कथियावाड़ और पांचवा ऑप्शन है नन ऑफ the above. इसका जो राइट आंसर होगा मोर देन वन होगा, क्योंकि बिहार में भी उस वक्त में झारखंड साथ में था और वहाँ पे मुंडा रिवॉल्यूशन हुआ था, मुंडा जो विद्रोह किया था, फिर पंजाब के अंदर भी हुआ था और सिंध में भी हुआ था। तो इसका जो राइट आंसर होगा मोर देन वन होगा। अगले क्वेश्चन को हम देखेंगे। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या है? What is the most important feature of the Indus Valley civilization? Option है हमारे पास पक्की ईंटों से बनी इमारत, फिर आता है कला और वास्तुकला, फिर आता है प्रथम असली मेहराब, पूजा स्थल, पांचवा ऑप्शन है नन ऑफ the above और मोर देन वन। इसका जो राइट आंसर होगा सिंधु घाटी सभ्यता में पक्की ईंटों से इमारतें बनी हुई होती थी, तो इसका जो राइट आंसर वन ऑप्शन सही है। अब सिंधु घाटी सभ्यता से रिलेटेड कुछ और पॉइंट को देखते हैं। सबसे पहले जो ये सिंधु घाटी सभ्यता का जो शब्द क्वाइंड किया गया था वो किसके द्वारा? तो एक ब्रिटिशर हुआ करते थे जॉन मार्शल, उन्होंने ही इस सभ्यता का नाम सिंधु घाटी सभ्यता रखा। फिर आता है उस वक्त में ताम्रपत, ताम्रपाषाण युग उस वक्त को भी कहा जाता था। और उन्नीस सौ इक्यास, उन्नीस सौ इक्कीस में दयाराम सहनी के द्वारा किस जगह का खोज किया गया था? तो वो था आपको हड़प्पा। फिर आपको उन्नीस सौ बाईस में, उन्नीस सौ बाईस में राखल दास बनर्जी किस चीज़ की खोज करी थी? तो मोहन जोदेरो, जिसको मृतकों का टीला भी कहते हैं, और ये सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल माना जाता है। वहीं पे इंडिया के अंदर जो सबसे बड़ा स्थल था उसको किस नाम से जाना जाता है? तो उसको जाना जाता है राखी राखी गढ़ी के नाम से, जो कि हरियाणा में अवस्थित है। और सिंधु घाटी सभ्यता में भूमिगत जल निकासी की प्रणाली भी अवेलेबल थी उस वक्त में, इतना डेवलप्ड सभ्यता था। तो ये क्लियर होगा, इस प्रश्न का पहला ऑप्शन सही जवाब है। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। अगला क्वेश्चन आता है, Megasthenes was the messenger of, Megasthenes किसके दूत हुआ करते थे? ऑप्शन है सेल्यूकस, फिर आता है सिकंदर, फिर आता है डेरियकस, फिर आता है यूनानियों के। पांचवा ऑप्शन है नन ऑफ the above और मोर देन वन। तो मेगास्थनीज सेल्यूकस निकेटर जो फर्स्ट थे उनके दूत हुआ करते थे। और सेल्यूकस निकेटर कौन थे? तो वो सिकंदर के, सिकंदर के सेनापति हुआ करते थे। और सिकंदर कहाँ का शासक था? तो सिकंदर बेबीलोन का शासक था, ठीक है। और बाद में सेल्यूकस निकेटर जो कि बेबीलोन के शासक बन गए थे। फिर ये मेगास्थनीज इंडिया में कब आए थे? तो ये चंद्रगुप्त मौर्य के पीरियड में यहाँ के इंडिया में दूत थे निकेटर के, और इन्होंने एक बुक लिखी थी इंडिका। तो ये क्लियर हो गया। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, कौटिल्य की पुस्तक अर्थशास्त्र किस विषय पर आधारित है? Kautilya books Arthashastra is based on which subject? Option है हमारे पास आर्थिक संबंध, फिर आता है शासन कला के सिद्धांत और अभ्यास, फिर आपके पास आता है विदेश नीति, फिर धन संचय। तो इसमें किस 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 चीज़ के बारे में दिया गया था अर्थशास्त्र में? तो आपको राज, राजनैतिक विचार के बारे में दिया गया था, फिर आर्थिक नीति के बारे में भी इसमें दिया गया था, और इसमें दो मिनट। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर एक सही जवाब है, सॉरी ऑप्शन वन इसका सही जवाब है। अर्थशास्त्र में तीन चीज़ों के बारे में दिया गया था। एक था आपको राजनीतिक विचार, राजनीतिक विचार, एक सैन्य रणनीति था, और तीसरा जो था आर्थिक नीति। तो आर्थिक नीति यहाँ पे दे रखा है, तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन वन होगा। अर्थशास्त्र किस को किसने लिखा था और ये संस्कृत भाषा में लिखा गया था, ये चाणक्य के द्वारा लिखा गया था। और ये चाणक्य कहाँ से बिलोंग करते थे? तो ये तक्षशिला यूनिवर्सिटी में उस वक्त में थे, और बाद में ये मौर्य साम्राज्य के अंदर प्रधानमंत्री के रूप में काम किया था। तो अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। अगला प्रश्न है, त्रिपिटक किसकी धार्मिक पुस्तक है? ऑप्शन है हमारे पास जैन, हिंदू, पारसी, बौद्ध। पांचवा ऑप्शन है none of the above. Tripitaka कौन सा रिलीजियस बुक है, किसका रिलीजियस बुक है? तो इसका जो राइट आंसर होगा त्रिपिटक बौद्ध धर्म से रिलेटेड है। और त्रिपिटक के अंदर इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार सही जवाब है। त्रिपिटक तीन प्रकार के हैं। एक तो पहला वाला जो इसका पार्ट है उसको विनय पिटक के नाम से जाना जाता है, दूसरा सूत पिटक के नाम से जाना जाता है, और तीसरा अभिधम्म पिटक के नाम से जाना जाता है। विनय पिटक में संघ संबंधी जो नियम थे उसके बारे में डिस्कस किया गया है। वहीं पे सूत पिटक में महात्मा बुद्ध के वचन को उसमें दिया गया है, और दार्शनिक सिद्धांत अभिधम्म पिटक में दिया गया है। अब ये जो जैन धर्म से रिलेटेड कुछ पुस्तक हैं उसको भी देखते हैं। कल्पसूत्र, कल्पसूत्र जो आता है, कल्पसूत्र वो जैन धर्म से रिलेटेड है। फिर आपको आता है ये जैनिज्म का, इसमें किसके बायोग्राफी का डिस्कस किया गया है, तो इसमें जैन तीर्थंकर के बायोग्राफी का डिस्कशन किया गया है। अब हिंदू का जो ग्रंथ आता है उसको क्या कहते हैं? हिंदू का जो पवित्र ग्रंथ है उसको हम वेद कहते हैं और ये सबसे प्राचीन पवित्र ग्रंथ माना जाता है जो कि संस्कृत लिटरेचर में लिखा गया है। वहीं पे ये जो पारसी के जो पवित्र ग्रंथ होते हैं उसको क्या कहते हैं? जूरस्ट्रीन कहते हैं या अश्वित्व, अवेस्ता के नाम से भी वो जाना जाता है, जो कि अवेस्टियन लैंग्वेज में लिखा गया है और ये क्लोजली रिलेटेड है किससे? वैदिक संस्कृति से। और ये तो कह सकते हैं कि पारसी का जो पवित्र ग्रंथ है जोरेस्ट्रियन के नाम से जाना जाता है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला जो प्रश्न है पचपनवा पचपनवा नंबर प्रश्न, अशोक के धम्म का मूल संदेश क्या है? What is the basic message of Ashoka's Dhamma? Option है हमारे पास राज के प्रति वफादारी, फिर आता है शांति एवं अहिंसा, बड़ों का सम्मान, फिर आता है धार्मिक सहनशीलता, पांचवा ऑप्शन है नन ऑफ the above और मोर देन वन। तो अशोक के जो धम्म का मीनिंग था इसका जो राइट आंसर होगा मोर देन वन होगा। अब इसमें कौन से कौन से थे तो उसको हम देखेंगे। सबसे पहला जो था वो एक मानवतावादी मीन्स आइडिया ऑफ ह्यूमनिज्म, ये सभी रिलीजन का एक एसेंस हुआ करता था उसके वक्त, उनके वक्त में। फिर आपको आता है अशोक के धम्म का मतलब ये भी था कि वो बड़ों का सम्मान क्या करना उनके धम्म का एक रिलीजन था, मतलब था। फिर आता है शांति और अहिंसा पे भी वो विश्वास करते थे और ब्राह्मणों को रिस्पेक्ट दिया करते थे और दया करते थे किस पे? गुलामों पर और नौकरों पे। ये सारे के सारे अशोक के धम्म का मीनिंग था। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर पाँच। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, मौर्य समाज का सात वर्गों में विभाजन का विशेष रूप से उल्लेख किया गया है। The division of Mauryan society into seven classes has been specifically mentioned in. Option है हमारे पास कौटिल्य के अर्थशास्त्र में, अशोक के शिलालेख में, पुराणों में, मेगास्थनीज के पुस्तकों में। तो ये जिक्र किया गया था आपको मेगास्थनीज के पुस्तकों में। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर। और इस क्वेश्चन का जो डिटेल आंसर देखना है तो एक UPPCS का प्रीवियस ईयर का वीडियो हमने बनाया था, उस क्लास में इस क्वेश्चन से रिलेटेड और डिटेल में डिस्कस किया गया था। तो इसका जो ये हो जाएगा आपको मेगास्थनीज के पुस्तक में इसका राइट आंसर हो गया। अब अशोक के शिलालेख जो ऑप्शन है, अशोक के टोटल कितने शिलालेख थे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो टोटल तैंतीस शिलालेख हुआ करते थे। अशोक का कोरोनेशन कब हुआ था? दो सौ उनहत्तर बीसी में, और ये कब तक रहे थे? तो दो सौ बत्तीस तक रहे थे। ठीक है, तो ये क्लियर हो गया। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध चीनी यात्री फाह्यान किसके शासनकाल में भारत की यात्रा की?
During whose reign the famous Chinese traveller Fahien visited India. Option है हमारे पास चंद्रगुप्त प्रथम, फिर आता है चंद्रगुप्त द्वितीय, फिर आता है रामगुप्त, श्रीगुप्त, पांचवा ऑप्शन है नन ऑफ the above और मोर देन वन। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा, इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? चंद्रगुप्त द्वितीय। ऑप्शन नंबर दो सही जवाब है। अब गुप्ता पीरियड की बात आई तो उससे रिलेटेड कुछ स्पेशल पॉइंट को देखते हैं जो कि एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो गुप्ता एम्पायर का जो एस्टैब्लिशमेंट हुआ था वो किसके द्वारा किया गया था? वो श्री गुप्त के द्वारा, श्री गुप्त के द्वारा किया गया था। इसके फाउंडर थे जिन्होंने महाराजा की उपाधि ली थी और इनका जो कार्यकाल था 240 से 280। और देखिए एडी, अब ये गुप्त पीरियड को ना वो गोल्डन एज माना गया है भारत के अंदर गुप्ता एरा को। फिर आता है ये श्री गुप्त के बाद आए घटोत्कच, जिनकी टाइटल महाराजा की ही थे, इन्होंने ज़्यादा काम नहीं करा था। फिर चंद्रगुप्त प्रथम जब आए तब से गुप्ता पीरियड का पीरियड का राइज शुरू हुआ और चंद्रगुप्त प्रथम ने एक उपाधि ली थी, रुक जाइए, हाँ, चंद्रगुप्त प्रथम ने एक उपाधि ली थी महाराजा धीराज की और इनकी शादी कराई गई थी किससे? कुमारा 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 देवी, जो कि लिच्छवी की राजकुमारी हुआ करती थी। और फिर आते हैं समुद्रगुप्त, जिनको नेपोलियन ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है और इनके बारे में डिटेल डिस्क्रिप्शन एरन इंस्क्रिप्शन जो कि मध्य प्रदेश के अंदर है वहाँ पे मिलता है। और नेपोलियन ऑफ इंडिया इनको समुद्रगुप्त को, समुद्रगुप्त को नेपोलियन ऑफ इंडिया किसने कहा था? तो ये वी ए स्मिथ के द्वारा इनको कहा गया था और इन्होंने जो टाइटल लिया था महाराजा धीराज का। फिर आता है चंद्रगुप्त द्वितीय, जिनकी टाइटल थी विक्रमादित्य की और इनके ही दरबार में नवरत्न हुआ करते थे जिनमें कालिदास और बहुत तरह के विद्वान थे, जिसको मैंने अपने पिछले क्लास में डिस्कस किया था। फिर आता है कुमारगुप्त प्रथम, जिन्होंने नालंदा यूनिवर्सिटी की स्थापना करवाई और इनको शंकरादित्य के नाम से भी जाना जाता है। और गुप्त साम्राज्य के सबसे जो आखिरी रूलर थे उनका नाम था विष्णु गुप्त। तो ये गुप्त साम्राज्य से रिलेटेड पॉइंट हो गए और इस क्वेश्चन का जो सही जवाब था वो ऑप्शन नंबर दो था। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, चोल काल किसके लिए प्रसिद्ध था? What was the Chola period famous for? Option है हमारे पास ग्राम पंचायत, राष्ट्रकूट राजवंश के साथ युद्ध, श्रीलंका के साथ व्यापार, तमिल संस्कृति की उन्नति। तो इसका जो राइट आंसर होगा, चोल साम्राज्य में ग्राम पंचायत बहुत ही विकसित थे, तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन वन सही जवाब है। अब चोल साम्राज्य के बारे में कुछ देखते हैं। चोल साम्राज्य का जो एंशियंट कैपिटल था उसका क्या नाम था? तो पलयारी। और इसके जो फाउंडर हुआ करते थे उनका नाम था विजयालय, उनका नाम था विजयालय। आज स्केच नहीं काम, विजयालय।
विजयालय चोल साम्राज्य के फाउंडर हुआ करते थे और उन्होंने एक उपाधि ली थी, किसकी? टाइटल ली थी, जिसको उपाधि ही कहते हैं, नर केसरी की उपाधि ली थी। और उस वक्त में ग्राम पंचायत बहुत ही विकसित था और कांस्य की प्रतिमाएँ होती थी उनके साम्राज्य में। नटराज की मूर्ति चोल साम्राज्य का एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है। और साउथ इंडिया का जो सबसे ज़्यादा काल तक का रूल करने वाला डायनेस्टी है, ये चोल साम्राज्य ही है। और इसका जो कैपिटल बना था बाद में जाके कहाँ पे बना था, तो तंजौर के अंदर एक गंगई कोंडा चोलापुरम था, उसका ये कैपिटल था, जिसको और उसके अंदर एक राजा हुआ करते थे, राजा राजा, जिन्होंने एक बृहदेश्वरा टेंपल का इस्टेब्लिशमेंट कराया, बनाया और राज राजेश्वर टेंपल भी बनवाया कहाँ पे, तो तंजोर के अंदर। फिर आपको आता है उन्हीं के एक राजा हुआ करते थे राजेंद्र फर्स्ट, राजेंद्र फर्स्ट, जिन्होंने टाइटल ली किसकी, गंगई कोंडा चोलम की। और इन्होंने एक शहर भी बसाया जिसका नाम था गंगई कोंडा चोलापुरम, जो कि बाद में चलकर चोल साम्राज्य का कैपिटल बना। और इन्होंने श्रीलंका पर विजय प्राप्त किया और श्रीलंका का कैपिटल किसको बनाया, अनुराधापुर को। तो ये चोल साम्राज्य से रिलेटेड पॉइंट्स हो गए। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है उनसठवां प्रश्न, दक्षिण भारत के मंदिरों के आकर्षक द्वार क्या कहलाते हैं? ऑप्शन है हमारे पास शिखर, गोपुरम, देवालय, मंडप, पांचवा option none of the above और मोर देन वन। तो वो साउथ इंडिया के जो जितने भी मंदिर हैं उसका जो आ, गेट होता है उसको हम क्या किस नाम से जानते हैं, गोपुरम के नाम से। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो सही जवाब है। फिर अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है विजयनगर साम्राज्य का अवशेष कहाँ मिलता है? Where was the remains of Vijayanagar साम्राज्य फाउंड? ऑप्शन है हमारे पास बीजापुर, गोलकुंडा, हम्पी, बड़ौदा। तो इसका जो राइट आंसर होगा हम्पी, ऑप्शन नंबर थ्री सही जवाब है। आप लोगों से एक क्वेश्चन है, अगर क्वेश्चन का आंसर देना है तो कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। हम्पी कितने रुपए के नोट पे हम्पी की पिक्चर छपी हुई है, ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर से आंसर दीजिएगा। फिर हम्पी को world UNESCO world heritage site बनाया गया, कब बनाया गया? ये 1906 में, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ छियासी में बनाया गया था, सॉरी उन्नीस सौ छियासी में। और यहाँ पे आपको है विजयनगर साम्राज्य का एस्टैब्लिशमेंट कब हुआ था? 1336 में हुआ था। किसके द्वारा? हरिहर बुक्का के द्वारा। और इसमें चार डायनेस्टी आए, एक तो था आपको संगम, फिर आता था सुलभ, फिर तुलुव, फिर अरिविडु। और इसी तुलुव साम्राज्य से कौन हुआ करते थे? कृष्ण देव राय। कृष्णदेव राय विजयनगर को किस नाम से जाना जाता है दूसरे नाम से? तो सिटी ऑफ विक्ट्री के नाम से जाना जाता है। और कृष्णदेव राय ने एक सिटी बसाया था, शहर बसाया था अपनी माँ के नाम पर, जिसका नाम था नागलापुरम। तो ये, और कृष्णदेव राय का जिक्र किसने करा था? बाबर ने अपने बुक तुजुक ए बाबरी में करा था। ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये थे आज के प्रश्न। आशा करते हैं कि आपको सारे प्रश्न का डिस्क्रिप्शन अच्छा लगा होगा इसमें, और अच्छा लगा है तो ज़रूर से हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए, और जो सब्सक्राइबर हैं वो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए Pathak's Adda यूट्यूब चैनल के साथ। धन्यवाद।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.